मतलब ये कम पानी वाली फसल है, कम मेहनत वाली फसल है।
जी जी, तो इसका जो शेडिंग है ये गोल्डन हो चुका है। गन्ने से तो लाख लाख गुना बेहतर।
मतलब जिसके पास कम पानी है, खराब ज़मीन है, वहाँ पे ये लगा के सालाना तीन चार लाख रुपए कमा सकते हैं।
जी, लगा से आराम से कमा सकते।
ये मेरे हाथ में क्या है? तो ये है सीताफल। हमारे इसको सीताफल बोलते हैं। आपके यहाँ पे क्या बोलते हैं? इंग्लिश में इसको कस्टर्ड एप्पल बोलते हैं। कम पानी, कम मेहनत और बड़ा पैसा ये फसल में मिलता है। लेकिन कैसे? अच्छा मैनेजमेंट, सटीक एकदम खेती करना पड़ता है इस कस्टर्ड एप्पल की, तब जाके अच्छा पैसा मिलता है। आपके मन में इस खेती के बारे में, सीताफल की खेती के बारे में बहुत सारे सवाल हो गए आज तक आए होंगे, लेकिन आज हम वो सारे क्लियर करने वाले हैं। वीडियो थोड़ी लंबी होगी, पूरा आपको देखना है, क्योंकि यहाँ पे तीन एकड़ पूरा फार्म है सीताफल का। और आज स्पेशल ये है कि Harvesting यहाँ पे चल रहा है और पंचानवे रुपए किलो से ये बिक भी रहा है। तो तीन एकड़ में कितना अब Harvesting होगा सोचिए, पंचानवे रुपए से किलो। और इसका वेट भी देख सकते हैं कितना बड़ा सीताफल है ये, आठ सौ नौ सौ ग्राम के आसपास है, एक एक किलो के ये सीताफल है। ये देखिए यहाँ पे कैरेट का कैरेट भरा हुआ है। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखना है, अंत तक वीडियो को नहीं छोड़ना है। ये देखिए यहाँ पे Harvesting चल रहा है और जो भी चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा। तो आज हमारे साथ यहाँ पे श्रीधर भाई है। नमस्कार भाई जी।
नमस्कार
तो इनके साथ हमने एक वीडियो पहले भी जुगाड़ का शूट किया था, बहुत मजा आया था, लेकिन आज भी मजा आने वाला है क्योंकि ये कस्टर्ड एप्पल के बारे में हम जानकारी लेने वाले हैं।
जी,
थोड़ा सा आपके बारे में बता दीजिए।
मेरा नाम श्रीधर दिवेकर है, मैं दौंड तालुका से बिलोंग करता हूँ और मैं खुद एग्रीकॉस हूँ।
हम्म, अच्छा, आ, कितने साल हुए आपको ये सीताफल की खेती किए हुए?
जी, सीताफल की खेती ये लगभग हमारा अभी छ छठवां साल है।
छठवां साल है और अभी ये Harvesting चल रहा है।
हाँ
तो हमें दिखाइए कैसे Harvesting चल रहा है, कैसे काटते हैं, वो इंटरेस्टिंग चीज।
जी, Harvesting चल रहा है। तो ये देख सकते हैं आप, ये मिनिमम साइज़ है हमारी, ये 200, 250, 300 तक जाएगा और बड़ी से बड़ी हमारा एक केजी तक जाता है।
हम्म।
इस साल बारिश ज़्यादा होने की वजह से एक केजी तक हम नहीं पहुंच पाए, रूट ब्लॉक थी।
हम्म।
तो आज हम तकरीबन आठ सौ, साढ़े साढ़े आठ सौ ग्राम तक पहुंच चुके हैं।
हम्म,
बहुत से लोग क्या करते हैं Harvesting की वक्त ये जो इधर का ये डंडी है, हाँ, वो अंदर से काट देते हैं।
अंदर से काट देते हैं।
ये देख दिखा सकता हूँ मैं, ये ऐसा है, ऐसा निकालते हैं।
अच्छा।
तो इससे क्या होता है, इसका पेरिशेबिलिटी बहुत कम होता है। इसका जो मार्केट में ज़्यादा चलने वाला है वो चार चार पाँच दिन इसका लाइफ कम हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म,
तो इसकी सुंडी भी लगता है, फंगस लगता है।
और उसमें सुंडी भी लगता है, फंगस भी लगता है।
तो इसके लिए हमें क्या करना है, तो ये देख सकते हैं छोटा फल है, लेकिन इसको ये जो डंडी है इतना कम से कम एक इंच का डंडी रखना है।
हम्म, इससे ऊपर से कट करना है,
तो इससे क्या होगा कि इसका भाव बढ़ेगा और इसका लाइफ भी बढ़ेगा।
लाइफ भी मिलेगा। अच्छा, आगे मार्केट में।
जी जी
तो मतलब Harvesting ऐसे होता है, ये कैरेट रखे जाते हैं बड़े-बड़े और कैरेट में जो है यहाँ पे लेबर निकाल के इसमें भरते हैं।
हाँ हाँ जी,
और उसके बाद जैसे कि आप पीछे यहाँ पे ट्रैक्टर भी खड़ा है, आइए आप चालू रखिए आपका <laughs> आ जाइए।
ट्रैक्टर भी खड़ा है। तो हमारा
तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे,
ये जो हमारा ही जुगाड़ है वो जिस हमने पिछले साल शूट किया था उसी में अब चालू है।
हाँ पिछले टाइम पे हमने तो दोस्तों हम अभी केवल आपको Harvesting शुरुआत में यहाँ पे दिखा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे Harvesting हो के जो पीछे मटेरियल रखा है वो भी हम दिखाने वाले हैं। अच्छा, ये इसे सीधा इसको रखा जाता है।
हाँ सीधे इसे ही रखा जाता है।
अच्छा, ये रखा है यहाँ पे, ये बहुत सही जुगाड़ है ये।
हाँ सही है, क्योंकि आ, क्या है, नहीं ऐसा इसको प्रॉपर डिज़ाइन किया है।
खड़ा में डाल दीजिए ना। अच्छा, ऐसे है क्या ये?
तीन, एक दो ऐसा बैठेगा, दो ऐसा बैठेगा, एक ऐसा बैठेगा।
ओ
अगर तीन बैठेगा तो ये कॉम्पैक्ट हो जाता था, चार के लिए पहिए से दौड़ बाहर आ जाता था।
हाँ,
इसके लिए बहुत अच्छे से डिज़ाइन बनाया है।
मतलब आपने जॉन डियर पे पीछे जो है छोटा ट्रॉली के टाइप पे ये बना दिया है, जुगाड़ बना दिया है, और इससे Harvesting आप करते हैं बहुत ही फासले में।
हाँ ट्रैक्टर के हिसाब से इसको डिज़ाइन किया है। जी जी जी
बहुत बढ़िया। तो दोस्तों क्या कमाल का यहाँ पे इन्होंने जुगाड़ बनाया है जिससे जो है Harvesting चल रहा है और बहुत ही तेजी से चल रहा है। इससे क्या हो रहा है कि मेहनत बच रही है, कंधे पे ढुआई करने की जरूरत नहीं।
जी। लेबर लेबर को बहुत कम लग रहा है। हमारा ट्रैक्टर एंड टू एंड पौधे तक पहुंच रहा है, तो एक जुगाड़ मेरा बीस लेबर का कॉस्ट कटिंग करता है।
मतलब मतलब जो भी फार्मर अगर सीताफल की खेती बड़े पैमाने पे करना चाहते हैं तो उनके पास ट्रैक्टर होना जरूरी है।
होना जरूरी है। कोई भी अगर फल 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 की बगिया करनी हो तो ट्रैक्टर और उसका जो सामग्री है वो जरूरी है, तभी आपका कॉस्ट कटिंग होगा।
हम्म चलिए, तो पूरे इंडिया से दोस्तों आप लोग देख रहे हैं, तो पूरे इंडिया से जो किसान भाई देख रहे हैं उनके लिए हम होलसम बात करना चाहेंगे पूरे इंडिया का सोच के कि इंडिया में जो है सीताफल की खेती कहाँ कहाँ पे कर सकते हैं, होती कहाँ कहाँ पे है।
जी। नहीं, वैसा तो कोई इसका फिक्स ये नहीं है कि यही रीजन नहीं है कि यहीं पे कर सकते हैं।
Region.
अब बहुत से लोगों को मेरी ज़मीन देख रही होगी, ये ज़मीन पूरा ब्लैक ब्लैक कॉटन सॉइल है सॉइल है।
Yes yes, black colour की पूरी ये चिपचिपा मिट्टी है।
तो ये इसमें हर हर किसान बोल सकता है कि इसमें पॉसिबल नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं हम खड़े हैं, हमने किया है।
हाँ। हम्म
तो ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ एरिया में हो ही नहीं सकते। अब बहुत नॉर्थ में जाएंगे तो वहाँ थोड़ा सा दिक्कत आएगी, हीट रहती है और थोड़ा ह्यूमिडिटी भी रहती है।
हम्म हीट रहती है वहाँ पे। मतलब महाराष्ट्र, एमपी, राजस्थान, यहाँ पे हमारा कर्नाटक, आंध्र, यहाँ पे कर सकते हैं।
जी जी जी, बहुत अच्छे से कर सकते हैं और हो रही है, बहुत अच्छे से हो रही है।
और इसके लिए टेम्परेचर कैसा चाहिए?
टेम्परेचर ज़्यादा कुछ नहीं, हमारा जो लगभग हमारे मिर्च को वगैरह जो लगता है तीस के अंदर टेम्परेचर हो, सॉइल अच्छा हो, तो नमी हो, तो पानी अच्छा हो।
हम्म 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 पानी।
पानी का ज़्यादा दिक्कत नहीं आता, पानी थोड़ा सा लगता है तो चलेगा, लेकिन अगर आपका ज़मीन ऐसा है उसमें ज़्यादा वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है तो आपको उसके हिसाब से उसका प्रैक्टिस चेंज करना पड़ता है।
हम्म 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 अच्छा, तो पहले ये मुझे बताइए कि एक एकड़ में हमें कितने प्लांट लगते हैं टोटल?
हमारा ये तीन एकड़ का बगीचा है, एक एक एकड़ में 400 से साढ़े चार सौ तक प्लांट लगाते हैं। अब आपका डिस्टेंस में देते हैं, हमने तीन एकड़ में एक हज़ार एक सौ अड़तालीस प्लांट लगाए हैं।
हाँ, मतलब एक एकड़ में कितना बाई कितना पे हमें लगाना पड़ता है?
कितना ये चौदह फुट के आसपास होगा, चौदह से सोलह फुट है कहीं भी।
अच्छा, चौदह फुट ऐसा और आठ फुट ऐसा रखा है आपने, मतलब बारह बाई आठ रख सकते हैं।
हाँ हाँ, आठ से दस फुट ऐसा है। हाँ, बारह बाय आठ भी अच्छा हो जाता है, प्लांट ज़्यादा बैठता है और यील्ड ज़्यादा नहीं।
अच्छा,
हम
तो हमें ये बताइए कि हमारे इंडिया में या महाराष्ट्र में कौन-कौन सी Varieties है जो कि सीताफल Custard Apple में लगाई जाती है?
सबसे पहले तो बहुत से फार्मर्स को मालूम है कि बालानगर जो है, जो सबसे पुरानी वैरायटी है, गावरान हम हमारी भाषा मराठी में बोलते हैं, देसी बोलते हैं।
हाँ। देसी। हम्म।
उसके बाद पुरंदर है, पुरंदर सिलेक्शन है, पुरंदर वन टू है।
हम्म। हम्म।
ये देसी में बहुत सी वैरायटी है और ये हाइब्रिड में एन एम के गोल्डन कसपेटे सर जी ने विकसित किया है ये।
हम्म। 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 हम्म।
और उसके बाद बलिराजा गोल्डन भी है, लगभग इससे जैसे थोड़ा सा अगल बगल फ़र्क रहता है।
मतलब बहुत सारे Varieties हैं।
बहुत सारी Varieties है।
मतलब किसान भाइयों को जो है अपने एरिया के अनुसार या आपके आसपास के एरिया के अनुसार देख के वैरायटी का चुनाव करना चाहिए।
जी जी जी।
आपकी एनएम के गोल्डन है।
जी।
तो शुरुआत में जब हम लगाते हैं बारह बाई आठ पे तो हमें कैसे लगाना है, मतलब क्या करना है, बेड बनाना है या नाली बनानी है?
हम्म। नहीं, पहले तो पूरा पूरा जो अपना समर का सीज़न होता है, समर के सीज़न में उसका जुताई सब करके उस पर अब बहुत से लोगों को अगर आपको पॉसिबल है, हम हमारे यहाँ पॉसिबल है, हमने क्या किया, ट्रैक्टर से एक नाली बनाई थी, एक एक नाली ऐसा डाले और नांगर नांगर से, हाँ नाली नाली बना दिया पूरा, फिर उसमें लगा दिया।
हाँ। हम्म। राइट। मतलब बीच से यहाँ से नाली बना दी आपने। राइट।
अगर जिन किसानों का खड़ खड़िए का ज़मीन रहता है जो, हाँ मार, हाँ पत्थर वत्थर रहते हैं, तो वो उस पिट पिट ड्रिलिंग करके या सीधा गड्ढा लेके उसमें डाल देते हैं।
हाँ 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 राइट, पत्थर वत्थर होता है। हम्म। जेसीबी से गड्ढा लेके वहां पे लगा देते।
हाँ जैसे भी गड्ढा लेके वहाँ पे डाल सकते हैं।
तो Basal Dose में हमें पहली बार में क्या लगाना है, पहले क्या डालना है?
Basal Dose में पहले तो पहले तो हमारे सिंगल सुपर फॉस्फेट, ज़्यादा कुछ तो इसको रिक्वायरमेंट होती नहीं है वैसे शुरुआत के दिनों में।
हम्म। राइट।
और गोबर का जो खाद है और ऑर्गेनिक में हमें बहुत ज़्यादा फोकस करना है।
हम्म। अच्छा, ऑर्गेनिक में खाद में हमें गोबर का खाद, कंपोस्ट खाद, ये हमें बेसल में देना है।
हाँ, खाद में गोबर, जी जी जी, वो सबसे ज़्यादा अहम है।
किसान भाइयों को ये एक रहता है कि सीताफल तो हमने लगा दिया, लेकिन कौन से साल से Harvesting स्टार्ट करना रहता है?
अभी बहुत से लोगों का क्या होता है कि हमारे हमने अगर एक बार लगा दिया तो देख मेरे को प्रोडक्शन अभी लगी चाहिए, तो ऐसा नहीं होता।
हाँ। <laughs> हाँ।
अपने को पेशेंस बनाए रखने है। पहले दो तीन साल आपको उसमें Intercropping को कुछ लीजिए, मिर्च लीजिए, गन्ना लीजिए, गन्ना नहीं गेंदा लीजिए, वो और कुछ, हाँ बीज की जगह का इसका तीन साल तक इस्तेमाल करें, तीन साल उसको प्रॉपर डेवलपमेंट का टाइम दीजिए उसके, हाँ प्लांट को।
हम्म। हम्म। मतलब बीज के जगह का इस्तेमाल करते रहिए तीन साल तक प्लांट को। हम्म।
अगर उसको आप प्रॉपर टाइम नहीं देंगे तो वो आपको वैसा फीडबैक नहीं देगा।
हम्म। मतलब तीन साल बाद Harvesting स्टार्ट करना है।
हाँ, तीन साल बाद आप उसका बाहर नियोजन, जो फ्लावरिंग नियोजन वगैरह, जो फ्रूट सेटिंग का नियोजन, वो सब कर सकते हैं। रखना है
ये बताइए कि शुरुआत में हमने ये प्लांट लगा दिया, ठीक है, अ, कौन से महीने में लगाना है?
जी। ये अपना जून में, जून में,
अच्छा, जून में दोस्तों जब बारिश होती है तो खेत की जुताई पहले करके रखनी है, नाली बना के हमें लगाना है बारह बाई आठ से।
हाँ जी,
लगा देने के बाद हम जून में लगाते हैं, उसके बाद फर्स्ट हमें क्या करना है, मतलब प्लांट ग्रोथ के लिए?
हाँ। उसके बाद आपको पहले ग्रोथ के लिए बहुत से लोग बोलते हैं कि अभी तो बारिश का दिन है, पानी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है।
हम्म। हाँ। हम्म।
आपको सबसे पहले उसका ड्रिप नियोजन करना है, ड्रिप मैनेजमेंट करना है।
ये वाटर,
ये जो वाटर वाटर का ड्रिप मैनेजमेंट है, ये चौदह लीटर का ड्रिप है और ये हाँ एंड कैप वगैरह है, सिक्सटीन एम एम का पाइप है।
हम्म, एंड कैप यहाँ पे लगा है आप, मतलब इससे पानी गिरता रहता है।
हाँ, पानी गिरता रहता है और उसके हिसाब से उसको पानी देना है, क्योंकि पौधा छोटा होता है, उसकी मूल्य बहुत कम होती है, तो जड़ें कम होती है, तो उसको बारिश के पानी से ज़्यादा वो सही सही नहीं पाता, तो इसके लिए उसको थोड़ा सा फर्टिगेशन दे सकते हैं हम।
हाँ, जड़ें कम होती होगा। हम्म। राइट। यानी कि ये पाइप से, ड्रिप से जो है हमें खाद भी देना है, पानी भी देना है और उसकी ग्रोथ करनी है।
हाँ जी जी, पानी देना है, ग्रोथ करनी है, तो उसका
और सबसे मेन बात यह है कि यहाँ पे इतने अच्छे यहाँ पे सीताफल ऊपर लगे भी हैं, तो ये आ, ऐसे गोल मतलब गोलाकार ये क्यों कैसे हुआ है?
जी हाँ अभी क्या होता है, जब हम पौधा लगाते हैं तो पौधे का हाइट इतना होता है, तो सबसे पहले उसका जो ये, ये जो टिप देखते हैं, ये सपोज ये पौधा है तो इसका ये थोड़ा सा मोड़ दीजिए तो इधर से नीचे से शूट निकलेगा।
क्योंकि वो बताइए हमें। हाँ। हम्म। मतलब यहाँ पे जब उगा था तो आपने ये कट किया है यहाँ से।
हाँ तो हाँ तो अब ये कट करके वो प्रॉपर इसका डेवलपमेंट किया है अपने तो हाँ तो तीन साल में जो आपका काम है तो बस यही है कि इसको डेवलप करना है।
मतलब शूट्स एक्स्ट्रा बनाए आपने इसको गोलाकार बनाया। डेवलप करना प्लांट को।
ये इधर निकला, फिर इधर से डेढ़ फुट इधर निकला, इधर से फिर छः इंच इधर निकला, फिर छः छः इंच इधर निकला, फिर एक फुट इधर निकला, तो ऐसा करके हाँ फैलाते गए, उसको एक डेरेदार बना दिए।
हाँ। अच्छा फैलाना है। मतलब आपने ऊपर का जो हिस्सा मारते गए फैलाते गए इसको। तीन साल तक बड़ा किया। हमें हर साल हाइट कितना रखना है या हर साल कट करना है हमें?
हर साल हर साल कट करना पड़ता है आपका, हर साल का।
कैसे कट करना है वो दिखाइए थोड़ा हमें।
अभी देख लीजिए, ये यहाँ पे हमने पहला कटिंग लिया, इसमें दूसरा कटिंग लिया, यहाँ तीसरा कटिंग है, यहाँ चौथा कटिंग है, यहाँ पांचवा कटिंग है और अपना पाँच ईयर कंप्लीट, छठा ईयर चालू होता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
अगले साल हम क्या करेंगे, ये जो ब्रांच अभी डेवलप में खाली ये बहुत छोटी है, तो इसको ये अगले साल तक समर के सीज़न तक मई, एक मई तक ये पूरा ब्लैक हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
तो इसको एक फुट या यहाँ तक या यहाँ तक जिस हिसाब से आपका ये है उसको इधर से कट लेंगे, इसके बाद इसको इधर से कट लेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर बहुत सी गर्दी है यहाँ पे, ये, ये देख सकते हैं यहाँ पे ये, ये, ये स्टीम अच्छा है, ये थोड़ा सा वीक है, तो ये वीकर पोर्शन है।
हाँ। हाँ ये स्टेम अच्छा है। विला कमार के ये रखेंगे।
हाँ हाँ, ये जो थोड़ा सा कमकुवत है, वीक है, उसको निकाल देंगे और अच्छा अच्छा स्टीम रखेंगे।
हाँ। अच्छा। तो यहाँ ये कहाँ तक बढ़ाते जाएँगे? ये इसी लेवल पे कट करते जाएँगे?
नहीं, अब अभी क्या करते हैं, जिन लोगों का पंद्रह बीस बरस का बाग है वो क्या करते हैं, इतना इतना तक यहाँ तक आ जाता है, फिर एक बार ही फिर यहाँ यहाँ से मार देते हैं, हाँ फिर अंदर से कर देते हैं,
हाँ। हाँ। अच्छा फिर अंदर से ही कट कर देते। मतलब हमेशा जो है प्लांट छोटा ही दिखने में रहेगा और Harvesting होता रहेगा।
छोटा ही दिखने में रहेगा। और यही तो मैनेजमेंट का भाग है।
तो हमने इसको लगाया, तीन साल तक ग्रो किया। तो तीन साल ग्रो करने तक हमें हर साल क्या हमें इसमें गोबर का खाद, कंपोस्ट खाद वो देना पड़ेगा क्या?
जी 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 जी, हर साल देना है। हाँ, एक मीडिया की तरह है, क्योंकि गोबर क्या, गोबर का खाद ही एक ऐसी चीज़ है जो किसान का कल्टीवेशन कॉस्ट बहुत कम करता है और वो सस्ता मिलता है।
हम्म।
जैसे कि ये हमारा गोबर का खाद है, तो हमने क्या किया है, इसको अभी स्टोरेज करके रखा है, ये देख सकते हैं डिकम्पोज होने को चालू है ये।
हम्म। मतलब हर साल आप इसको रखते हैं।
हाँ, हर साल रखते हैं।
तीन एकड़ में कितना ट्रॉली गोबर खाद रखते हैं?
तीन एकड़ में कम से कम हम बीस बीस ट्रॉली गोबर डालते हैं।
बीस ट्रॉली डालते हैं।
जी
बढ़िया है, बीस ट्रॉली गोबर का खाद दोस्तों यहाँ पे इसको डालते हैं। तो तीन साल इसको हम संभालते हैं, तो उस टाइम पे हमें शुरुआत से लेके Harvesting स्टार्ट होने के मतलब चौथे साल हमें माल मिलेगा।
जी जी जी।
तो उस टाइम पे हमें पहले हमें ये बताइए कि फर्टिगेशन हमें क्या क्या करना पड़ता है।
तो शुरुआत के दिनों में तो इसमें इसमें ज़्यादा तो कुछ मरने का वगैरह चांस रहता नहीं है, बहुत ही हाँ प्लांट ज़्यादा कुछ मरता है नहीं।
अच्छा, प्लांट नहीं मरता है। हम नर्सरी लाते हैं और नर्सरी लगाते हैं, बीज नहीं लगता इसका।
नर्सरी लाते हैं, नर्सरी प्लांट प्लांट करते हैं, बीज नहीं, बीज नहीं लगता।
ओके।
नर्सरी लगाते हैं, उसमें नीचे का जो रहता है वो ग्राफ्टिंग का आता है, वो सब हो गया।
हम्म। राइट। हाँ।
और उसके बाद में हम उसको फर्टिगेशन में जो, जो सिंगल सुपर फॉस्फेट है, गोबर खाद है, हाँ वर्मी कंपोस्ट है, एक एक अक्टूबर में डलता है सब बारिश खुलने के बाद, और एक मई में डलता है बारिश।
हम्म। वो Basal Basal Dose में हर साल आप डालते हैं। कौन से महीने में डालते हैं? हम्म। अच्छा, साल में दो बार आप डालते हैं इसको, खाद डालते हैं।
हाँ, साल में दो बार, शुरुआत के तीन शुरुआत के तीन साल में।
अच्छा।
और फिर बाद में हम जैसे जैसे आपका जब Cutting होता है, अब हमारा जो ट्रेनिंग Pruning रहता है, जो Cutting रहता है, वो मई एक मई के छः पाँच मई के दिन में रहता है।
हम्म। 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 मतलब इसका Cutting जो है, कोई भी फार्मर लगाता है तो साल में एक बार ही फल लेना है, मई से जून, मई में लेना है Cutting.
एक बार ही फल फल लेना है, मई में या जून में। अब उसमें दिक्कत यह है कि अगर आपका हेवी सॉइल है तो आप मई में लीजिए, अगर आपका ख, ख, पत्थर का सॉइल है या रेड सॉइल है तो आप जून तक होल्ड कर सकते।
हम्म। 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 हाँ, जून में ले सकते हैं।
ये एटमॉस्फेयर पे भी बहुत डिपेंड है ये।
तो एक बार हम प्लांट लगाते हैं, तीन साल बाद ग्रो होता है, चौथे साल हम इसका Cutting करते हैं, ठीक है, Cutting करते हैं, मतलब Harvesting के लिए हमें फ्लावरिंग के लिए लेना है, ठीक है।
हम्म जी। हम्म हाँ हाँ।
तब जब Cutting करते हैं, जब ये माल लगता है तो लगने के बाद कितने महीने बाद हार्वेस्ट होता है?
हम्म अभी 150 दिन में इसका Harvesting हो जाता है Cutting के बाद।
मतलब आपने ये मई में लगाया था और अभी अक्टूबर के मिड में Harvesting चल रहा है आपका।
हाँ, अक्टूबर चल मिड में हो गया, चल रहा है। हाँ,
और कैसे पता चलता है कि यही इस कौन सा Cutting करना है?
अब देख सकते हैं आप इसको, जो हमने वैरायटी का नाम लिया था एन एम के गोल्डन, तो इसका जो शेडिंग है ये गोल्डन हो चुका है।
हाँ,
और हाँ, इसका भी और थोड़ा सा पिंकिश कलर आ जाता है, यहाँ पे जो है गुलाबी गुलाबी कलर आ जाता है, तो इसका मतलब ये Harvesting को आ गया।
ये। हम्म। हम्म। राइट।
अब ये देख सकते हैं।
तो इसका साइज बढ़ने के लिए वगैरह क्या खाद देना पड़ता है?
हाँ, अभी साइज़ के लिए तो हमारे जो जीरो बावन चौंतीस है, तेरह चालीस तेरह है, ये स्टेप बाय स्टेप होता है।
हम्म। तो ये कब से स्टार्ट करते हैं आप?
जब हम Cutting करते हैं तो बोर्डो का पहला Spray मारते हैं उसके, हाँ, तो फंगस वगैरह ना लगे।
हाँ, ताकि फंगस वगैरह खत्म। हाँ।
तो उसके बाद अगर थोड़ी बारिश का ज़्यादा हो जाए और वातावरण में नमी आ जाए तो जीरो बावन चौंतीस और बोरॉन का हाथ देते हैं।
हम्म।
तो इससे क्या होता है, जो शूट शूट डेवलपमेंट है वो शूट डेवलपमेंट ज़्यादा शूट में नहीं जाता और दब के रहता है और फ्लावर्स लगते हैं ज़्यादा।
हम्म। हम्म। फ्लावर्स लगते हैं।
तो ऐसा एक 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 प्रैक्टिस उसके उसके हिसाब से हमें करना पड़ता है।
अच्छा, मैंने ये भी सुना है कि मतलब इसको पानी बहुत कम लगता है, तो पानी कैसे दिया जाता है?
पानी ड्रिप से दिया जाता है। शुरुआती में जब Cutting होता है तो खाली चार से पाँच पाँच घंटा पानी देते हैं हम।
हाँ। तो कौन से महीने में इसको तान देना है, मतलब कि पानी नहीं देना है?
पानी नहीं देना अभी तो ये हमारा Harvesting हो गया, दिसंबर तक Harvesting चले गए, थोड़ा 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 निकलता है, तब तक पानी खाद देना है।
हाँ। हाँ। हाँ, तब तक पानी खाद देना है।
उसके बाद उसको रिकवरी के लिए तीस दिन हम खाद देते हैं और पानी देते हैं।
हम्म। हम्म।
और जनवरी एंडिंग से या जनवरी एक तारीख से हम इसका पानी जो बंद करते हैं वो सीधा मई पंद्रह में ही पानी देते हैं।
हम्म। हम्म। मतलब पाँच महीना पानी नहीं देना है।
पाँच महीना पानी नहीं देना।
ये दोस्तों याद रखिएगा, उसको तान देना पड़ता है, पानी नहीं देना पड़ता है, उसको रेस्ट देना पड़ता है।
हाँ, रेस्ट देना पड़ता है, बहुत अच्छा से रेस्ट मिलता है। कई लोग क्या करते हैं कि इसमें तब चलो पाँच महीना है तो इसमें कोई Intercropping कर दे, तो वैसा नहीं करना है।
दोस्तों यानी कि हाँ। हाँ।
इस ज़मीन को भी रेस्ट चाहिए। पहले तीन साल आप कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद में नहीं करना चाहिए।
हाँ। है तो Disease के बारे में बताइए, क्या मेजर इसमें Disease रहती है जो किसान भाई को बहुत परेशान करती है?
सबसे इस सीताफल बदनाम है तो मिलीबग के लिए। तो मिलीबग ये ऐसी चीज़ है जो जल, जल्दी मरती ही नहीं है, और वो क्या करते हैं, फल को पूरा ख़त्म भी नहीं करते।
हाँ। हाँ। हाँ।
अभी यहाँ पे मेरे को थोड़ा दिखाने हाँ ये दिख, नीचे है, हाँ खींच ली।
ये मैं दिखाता हूँ यहाँ पे, खींच लो। हाँ।
ये देख सकते ये मिलीबग, ये सब जिंदा है। तो ये सकिंग पेस्ट में आता है, जो रस शोषक कीट है उसमें आता है।
हम्म हम्म।
ये देख सकते हैं यहाँ पे जिंदा है।
तो ये फल अभी खराब होगा कि मार्केट में चलेगा?
और ये जो नहीं, ये फल तो चल जाएगा लेकिन बहुत कम दाम में, ये बीस तीस रुपए।
अच्छा, इसको साफ करना पड़ेगा, क्लीन करना।
हाँ, इसको ब्रश रहता है हमारा बूट पॉलिश का, ज़्यादा हार्ड नहीं रहता है वो, उससे हल्के से वो साफ़ कर देते हैं और मार्केट में डोमेस्टिक लेवल में चल जाता है ये।
हाँ, नॉर्मल से। मतलब अंदर तो कुछ नहीं हुआ इसके, वो बाहर से बैठा हुआ है, वो छिलका को सकिंग कर रहा है वो।
अंदर कुछ नहीं, इसका बहुत अच्छा है, खाली बाहर से बैठा हुआ है और छिलके छिलका जो है ऊपर का उसको खाली सकिंग करता है, कर रहता है।
इसको कैसे कैसे कंट्रोल करना है?
इसको तो हम सबसे पहले जब कुछ हमारा हमारे हर Cutting हो गया, Cutting होने के बाद जब फ्लावरिंग निकलता है तो जो हमारा पौधे का जड़ है, पौधे के जड़ को हमारा जो बड़ा सेलोटेप रहता है चिकट चिटका चिपकाने का, तो वो उल्टा करके जो उसका, हाँ वो नीचे से, हाँ वो वो बाद में भूल गया, तो यहाँ पे ऐसा गोल चिटका चिपका देना है, तो ये उसका इसका पैर नहीं होते, ये खुद से, हाँ जी जी ये गिर गए हैं, ये देख सकते ये ऐसा ऐसा हम चिपकाते हैं यहाँ पे।
हम्म। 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 हाँ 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 हाँ। अच्छा, चढ़ते नीचे से है वो, तो यहाँ पे चिपका देना है सेलो टेप। हाँ, जैसे कि आपने ये चिपकाया था, गिर गया है यहाँ पे, ये देखिए, ये देखिए, ताकि ये मिलीबग ऊपर नहीं जाता है।
हाँ, और इसके ऊपर ग्रीस लगाते हैं, तो जो हमारा चींटियाँ वगैरह होती है वो चींटियाँ इसके ऊपर से जा नहीं पाती है।
अच्छा।
और इसका जो बीज होता है वो इसमें जो रस होता है वो बहुत स्वीट होता है, हाँ मधुर होता है, तो इसके लिए चींटियाँ उसको पकड़ के ऊपर ले जाती है और फिर वो फल में जाके इसका ग्रोथ होता है।
हम्म। अच्छा। हाँ। हम्म। दोस्तों बहुत बारीक बात है, ये बहुत ही अहम है। इनका खुद का ये जुगाड़ ही समझ लीजिए, नीचे सेलो टेप लगाना और उसके ऊपर ग्रीस लगाना ताकि जो ये मिलीबग ऊपर नहीं जा पाएगा।
जी।
जब हम इसका Cutting लेते हैं और Harvesting के लिए हम बगिया को तैयार करते हैं बाग को, तो कितने दिन में Spray लेने पड़ते हैं जनरली?
हम्म। शुरुआत के दिनों में तो हमारा फुल फोकस न्यूट्रिशन में ही होता है, और जब पेस्ट मैनेज और Disease मैनेजमेंट का आता है तो पंद्रह दिन में, पंद्रह बीस दिन में या हफ्ते में एटमॉस्फेयर के हिसाब से एक आध Spray हल्का हल्का लेते हैं।
हाँ, मतलब मतलब Spray क्या लेते हैं नॉर्मल? मैनकोजेब, क्लोरोफाइरिफॉस या क्या क्या लेते हैं?
हाँ हाँ वही शुरुआती शुरुआत में हम क्लोरोफाइलोपोस और साइपरमेथ्रिन लेते हैं, फिर उसके बाद रोगर हो गया अपना, हाँ डायथोमेट हो गया, उस फिर एक आध थाइमोथॉक्सिम हो गया।
हम्म। हाँ, डाइथोमेट। हाँ, थाइमाथोजम। हम्म।
थाइमोथॉक्सिम लेने के बाद उस एक स्टेप बाय स्टेप उसको बढ़ाते जाते हैं हम।
मतलब बेसिक इंसेक्टिसाइड इसमें लगता है, ज़्यादा खर्चा नहीं है, मतलब बेसिक खर्चा है, बेसिक फंजीसाइड इस्तेमाल करना है बस।
ज़्यादा खर्चा है ही नहीं पंद्रह दिन में। हाँ बेसिक फंजीसाइड हमने आज तक रिडोमिल गोल्ड इस्तेमाल ही नहीं किया।
आप बस आपके पास ट्रैक्टर होना चाहिए, बीज से चलना चाहिए।
बस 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 बीस से चलना चाहिए।
जैसे कि आपने एक जुगाड़ बनाया खुद से, दो बैरल में हमने वीडियो शूट किया था दोस्तों, वो चैनल पे जाके आप देख सकते हैं, बीज से चलता है।
जी वही वही जी।
तो मैंने देखा है कि आ, मैं भी मेरे खेत में, मेरी भी बहुत खेती है, जैसे कि गन्ना है, पॉली हाउस है, शिमला मिर्च की है, मैं भी बहुत सारे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता हूँ, जैसे कि डिजिटल टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल करता हूँ, जैसे Plantix App है, आप जानते हैं।
हम्म। जी। नहीं मैं देखता हूँ। जी जी जी, वो तो बहुत अच्छा है।
तो क्या आप भी इस्तेमाल करते हैं क्या?
तो हम गन्ने में करते हैं, अभी वो गन्ने में भी ये देख सकते हैं, इसको थोड़ा सा डिफिशियंसी दिख रहा है, पीला पीला दिख रहा है, तो ऐसा कुछ ना कुछ जो भी मेरे समझ के थोड़ा सा बाहर आ रहा है, क्योंकि मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ जहाँ, तो मैं थर्ड पर्सन थर्ड थर्ड हाँ थर्ड अंपायर की तरह उसको इस्तेमाल करता हूँ।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। इस्तेमाल करते हैं आप। <laughs> डिजिटल टेक्नोलॉजी भी है दोस्तों, मैं भी इस्तेमाल करता हूँ।
जी।
मतलब क्या है कि उसमें हमें Disease का पता चलता है, वेदर भी देख सकते हैं, और हमें वहाँ पे दुकान भी है, हम वहाँ पे कम्युनिटी भी है, किसान भाई है, सारी की सारी जानकारी वहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से हमें बहुत सारे क्रॉप में मिल जाती है।
जी। हम्म। जी। जी।
आइए यहाँ पे Harvesting देखते हैं आपका।
तो बाकी की बात दोस्तों हम लोग बाद में देखते हैं, लेकिन यहाँ पे देखिए अभी जो है कितना Harvesting यहाँ पे हो गया है। तो ये आपने अभी हार्वेस्ट करके रखा हुआ है पूरा, अभी कितना यहाँ पे निकला है आज?
जी। अभी ये लगभग एक टन के आसपास होगा और इतना निकलेगा।
मतलब आज दो टन निकलेगा।
आज दो टन, आज का कैपेसिटी दो टन का ले जाने वाले हैं, तो बाकी का रहेगा।
<laughs> अच्छा, वो थोड़ा थोड़ा ले जाता है स्टेप बाय स्टेप।
हाँ, थोड़ा थोड़ा रोज का ले जाता है।
अब ये अगर देखा जाए तो इसका वजन कितना होगा, कांटे पे देख सकते हैं हम लोग,
ये 600 के आसपास बैठ जाएगा, 600 साढ़े पाँच सौ के आसपास,
वजन करके देखिए। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे एक छः सौ, छः सौ दस मैक्सिमम कितना रहता है यहाँ पे आपका?
610, 620 हो गया, 610 हो गया। मैक्सिमम ये 1200 तक जाता है।
बारह सौ तक जाता है।
हाँ, ये देखो, ये 660 हो गया।
ये देखिए छः सौ पचास, यानी कि दो रख दे तो एक किलो के ऊपर चला जाता है।
हाँ हाँ, ये देखो, एक,
ये देखिए दोस्तों क्या एक किलो दो सौ, ये देखिए
हाँ, ये तीन रख दे तो ढाई किलो, डेढ़ किलो के ऊपर जाता है।
डेढ़ किलो के ऊपर चला गया, दो किलो के आसपास। बहुत ही बढ़िया।
ये देखो, इसका वेट ज़्यादा होगा
हम इसके अंदर का पल्प देखना चाहेंगे कैसा। हाँ ये बड़ा है, आठ सौ ग्राम के आसपास है, सात सौ सत्तर ग्राम।
जी, 770 बस बस ठीक।
ये खाने लायक है बस।
हाँ, खाने लायक है ये।
कैसे पता चला कि ये खाने लायक हो गया है?
ये देख सकते हैं आप, ये Harvesting के लेवल से आगे जा चुका है और ये पौधे से सीधे नीचे गया है, गिरा है, तो हाँ ये छूट गया, ये देख सकते हैं आप।
ओ ये छूट गया यहाँ से, राइट।
तो अभी इसको हम खा सकते हैं,
ऊपर दिखाइए थोड़ा। अच्छा ये निकला, अभी कच्चा है हल्का।
ये देख सकते हैं कितना अभी थोड़ा सा कच्चा है और, और भी चार दिन ले सकता था, लेकिन इसका वेट इतना हो गया है कि इसका डेट संभल नहीं पाया, तो इसने नीचे छोड़ दिया।
हम्म मतलब इसमें मैं देख रहा हूँ बीज कम है देसी के वैरायटी और पल्प ज्यादा।
हाँ, बहुत कम है।
इसको खा सकते हैं?
हाँ, अभी खा सकते हैं, बहुत अच्छा है।
हल्का कच्चा है।
हम्म, थोड़ा कच्चा है, लेकिन बाद में दो तीन दिनों में हो जाता है वो।
ये देखिए दोस्तों, ये सीताफल ओपन करने के बाद इसके अंदर का बीज पल्प कैसा है इधर देख सकते हैं ये। तो मुझे ये बताइए, सभी लोग इंटरेस्टिंग होंगे इस बात में कि एक एकड़ में पहली बार जब Harvesting लेते हैं तीन साल बाद तो कितना यील्ड आता है
अभी देखो, किसान के प्रैक्टिसेस पे डिपेंड करता है, लेकिन अंदाजा में एक, एक पौधे को आप मान के चलो दो, दो से तीन किलो ही लेना है आपको, ज़्यादा लेना नहीं है शुरुआत में, क्योंकि उसका हार्मोन्स एक्टिविटी शुरुआत के दिनों में बहुत होता है, वो कलियाँ बहुत बाहर फेंकता है, तो फार्मर को लगता है कि यार बहुत अच्छा हो गया।
शुरुआत में? हम्म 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 मतलब पहले साल तो एक दो टन ही निकलेगा
हाँ, एक दो, दो टन आराम आराम से निकल जाता है, दो एक एकड़ में निकल जाता है।
एक एकड़ में। पर आपका छठवां साल है, यहाँ पे कितना निकल सकता है तीन एकड़ में?
अभी तीन एकड़ में हमारा आज का Harvesting दो दो ढाई दो ढाई टन निकलेगा, और उसके बाद में ऐसे ही दो तीन, अभी दो तीन Harvesting तो ऐसे हो जाएगा।
हम्म
फिर डोमेस्टिक लेवल में भी हमारा मतलब मान के चलो एक एकड़ में हमारा ती, ती, तीन साढ़े तीन चार टन तक आराम से निकलता है।
हम्म चार टन निकलता है। चार टन का अगर हम सौ रुपए से एवरेज पकड़ ले तो चार लाख रुपए का यील्ड निकलता है।
एवरेज सौ यील्ड निकलता है, होता है।
आठ से दस साल बाद क्या लगता है आपको कितना यील्ड ले सकते हैं एक प्लांट से एक एकड़ में?
आठ से दस साल बाद एक, एक एकड़ में हम एक पौधे को कम से कम तीस किलो तो आराम से ले सकते हैं।
तो तीन तीस गुणोले तीन सौ, नौ टन, हाँ नौ से दस टन आराम तक जा, जा प्रति एकड़ ले ले सकते हैं।
नौ टन से दस टन प्रति एकड़ ले सकते हैं, मतलब दस लाख का यील्ड ले सकते हैं आठ साल बाद।
हाँ, आठ साल बाद ले सकते हैं, लेकिन फार्मर का प्रैक्टिसेस इसमें बहुत ज़्यादा मैटर करता है।
हाँ, Cutting, pruning, flowering, spray schedule, water management.
हाँ, वो सब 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 हाँ अगर
मतलब जिसके पास कम पानी है, खराब ज़मीन है, वहाँ पे ये लगा के सालाना तीन चार लाख रुपए कमा सकते हैं।
जी लगा से आराम से कमा सकते हैं।
गन्ने से तो बेहतर है।
गन्ने से तो लाख लाख गुना बेहतर है।
एक एकड़ में हमें लगाने से लेकर निकालने तक कितना खर्चा आता है तीन साल का?
लगाने से अभी हमने कसपटी सर से ही प्रॉपर खुद उनसे ही फ्रूट ये ट्री लाया था, नर्सरी लाई थी, तो वो तब हमें सत्तर रुपये के आसपास एक नर्सरी पड़ी थी।
हम्म हम्म
और ड्रिप का जो खर्चा मानो एक तीस चालीस हज़ार रुपये पर एकड़ में आएगा।
हम्म हम्म
और Irrigation का और खाद का मान चलो पहले साल में एक बीस तीस रुपये पर झाड़ में एकड़ में तीन से चार हज़ार रुपये आ जाता है।
हम्म हम्म। और टोटल मान लीजिए एक डेढ़ लाख रुपए पकड़ लूँ मैं,
हाँ, डेढ़ लाख रुपए में आपका पहले दो तीन दो तीन सालों का सब हो जाता है।
चल जाएगा।
हाँ
और उसके बाद हम जिस बार हम कटिंग लेंगे उस वहाँ से हमें Spray का खर्चा, लेबर कॉस्टिंग का खर्चा, उस साल का अलग से हमें एक लाख पकड़ना पड़ेगा।
जी जी। अलग से एक लाख रुपए पर एकड़ तो पकड़ना है पकड़ना है।
बाद का खर्चा, हर साल का फ्रेश खर्चा।
हाँ, बात का पकड़ना है, क्योंकि कटिंग आता है, कटिंग लेबर और सब अगर बारीकी से बारीक देख ले, हमारा ज़मीन का कॉस्ट देख ले, उसका रेंट देख ले, हमारा खुद का लेबर कॉस्ट, तो एक लाख तक पर एकड़ में आराम से जाता है।
हम्म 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 हम्म। हर साल खर्चा।
हाँ
और टोटल हमें मान लीजिए हमें Harvesting करने तक ढाई से तीन लाख रुपए खर्चा होगा पहले साल, पहला Harvesting यानी कि तीन साल बाद का।
जी जी।
हमें एक और बताइए कि ये लोग खाने में सीताफल को क्यों पसंद करते हैं और क्या बाय प्रोडक्ट भी इसके बन सकते हैं क्या?
बाय प्रोडक्ट्स तो इसमें बहुत है, लेकिन लोग इसको टेबल पर्पस पे ही पसंद करते हैं।
हाँ,
नॉर्मल खाने में अच्छा है, जो पल्पिंग में भी जाता है ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है।
अच्छा करते हैं। और हेल्थ के लिए मैंने सुना अच्छा है ये।
इसका अब ज़्यादा कुछ मेरे मेरे को हेल्थ का कितना बेनिफिट्स है पता नहीं, लेकिन लेकिन मैग्नीशियम, जिंक और फेरस इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, कैल्शियम भी है इसमें।
हम्म। तो श्रीधर जी हमें एक चीज़ ये बताइए कि किसान भाई को सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि Marketing करना, चाहे हमारे एरिया में अंगूर होता है, आम होता है, कुछ अलग अलग चीज़ें होती है, उनका Marketing सालों से हो रहा है, लेकिन ये कोई नया लगाता है वो कहाँ पे बेचेगा इसको?
इसको तो डोमेस्टिक लेवल में हमारा जो महाराष्ट्र में है तो महाराष्ट्र में बालानगर वो ज़्यादा चल जाता है, तो महाराष्ट्र में ज़्यादा कोई जिसका डिमांड है नहीं।
हम्म हम्म हम्म
दिवाली तक, दिवाली के बाद हर जगह सीताफल का शॉर्टेज होता है।
हम्म
दिवाली से लेके मार्च तक बाज़ार में सीताफल नहीं होता, तो इसका डिमांड बहुत रहता है।
हम्म।
तो सीज़न सीज़न ऐसा पकड़ना चाहिए फार्मर्स को कि जो दीपावली के बाद Harvesting आना चाहिए।
जो दीपावली के बाद Harvesting आए, क्या रेट रहता है हाईएस्ट इसका?
हाईएस्ट इसका साढ़े दो सौ पचास तक रहता है, किलो जाता है हाईएस्ट,
दो सौ पचास रुपये किलो। बाप रे दोस्तों, दोस्तों अगर हमारे खेत में अगर दो टन भी निकल रहा है, दो सौ रुपये से ज़्यादा चार लाख सीधा।
चार लाख से
अगर एकड़ से हाई पिक पे हम दस लाख दस टन निकाल रहे हैं तो बीस लाख का उत्पादन आ सकता है।
जी जी जी।
वाकई में ये आ, क्या बोलते हैं, सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है।
सोने का अंडा दे और इसीलिए तो इसका गोल्डन है।
<laughs> सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है दोस्तों, ये वाकई में लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा आपको मुनाफा दे सकती है। तो आज की वीडियो हमने देखा, बहुत सारी जानकारी ली, ली है हमने श्रीधर भाई से, छः साल का अनुभव उनका जो है उन्होंने साझा किया बहुत अच्छे तरीके से। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और ये आपका सीताफल जो है वो भी बहुत ही बढ़िया है। इस वीडियो को हर किसान भाई तक शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन यार कर दो और तोड़ फोड़ दो। धन्यवाद।